दोस्तो हिमाले परवत बरफ से लिप्टी हुई एक ऐसी जगह है जहार जाने पर ऐसे लगता है कि मानो आप एक नई दुनिया में आके हो हिमाले अपने आप में इतना बड़ा है कि इसका विस्तार पांच देशों के साथ जुड़ा हुआ है जसमें भारत, पाकिस्तान, चीन, भोटान और नेपाल शामिल है दोस्तो हिमाले परवत पंदरा सो गलेशेर से मिलकर बना है और इसके अंदर बारा सो किलोमेटर तक पीने का साफ पानी जमा है इतना ही नहीं, बलकि दुनिया की सबसे बड़ी नदियां गंगा, सिंधू, ब्रहमपुत्र, हिमाले से ये निकलती है अब देखिए हिमाले के बारे में आमसी बाते तो सबी लोग जानते हैं लेकिन आज हम आपको जो रहस से बताने वाले हैं उसके कारणों को वेग्यानिक भी आज तक नहीं जान पाए है और जानने के कोशिश कर रहे हैं और जानने के बावचूद भी उनके हाथ कुछ नहीं लग रहा है सबसे पहले आता है अलग वातावरन दोस्तों पूरी दुनिया में पॉलिशन के कारण वातावरन तीजी से खराब होता जा रहा है लोगों के लिए शहरों के हवा में सांस लेना तक मुश्किल हो गया है लोगों को अलग-अलग बैमारिया घिर रही है लेकिन जब हम हम हिमाल्यों को देखें तो यहां का नजारा ही सबसे अलग है हमाले के घाटियों में रहने वाले लोगों को तमा, गठिया, तवचा रोग और बहुत सी बिमारिया छूबी नहीं सकती है वहीं दूसरी और शहरों में प्रदूशन की दर लगातार बढ़ती जा रही है वहीं जम्मू कश्मीर उत्राखंट जैसे देशों में रहने वाले लोगों का स्वास्त शहरों में रहने वाले लोगों की तुलना में बहुती बहतर है यहां पर रहने वाले लोग एक अच्छा और स्वस्त जीवन जीते हैं लेकिन वहीं अगर तिबबत की बात की जाएं तो यहां पर रहने वाले लोग सौट साल से जादा उमर तक जीते हैं जो कि एक बहुती बड़ा रहसे है और ऐसा कैसे होता है इसके बारे में अभी तक कोई भी बता नहीं पाया है इसलिए अगर आप भी एक लंबी उमर चाहते हैं तो आप हमाले की गोद में जाकर रह सकते हैं और ऐसा भी कहा जाता है कि हमाले हमेशा से ही देवी देवताओं का निवास स्थान बना रहा है यहां पर ब्रह्मा, विश्नू, शिवजी के स्थान के साथ इंदर का राज्य भी यहां पर हुआ करता था इसके बारे में पुरानों वेदों में आर्सानी से लिखावा मिल जाएगा इसे के साथ ही आपको यहां पर देवी देवताओं के कई स्थान भी मिलेंगे इसी वज़र से कहा जाता है कि यह वही जगा है जहांपर हजारों सालों से अद्बुत शक्तियां निवास करती थी और यही शक्तियां हमारी दुनिया को चला रही है इसलिए जब भी आप हिमाले में प्रविश करेंगे तो आपको एक साथ हजारों मंदिरों के दर्शन कर सुक महसूस होगा बहुत से लोगों को यह पता नहीं होगा कि मनुष्य जीवन की शुरुआत हमाले से हुई है क्योंकि हमाले में बहुत से जिवाश्म पाए गये हैं जो कि पूरी दुनिया में मिलने वाले जिवाश्म में से सबसे पुराने हैं और जिसकी वज़ा से यह पता लगा है कि मनुश्य के जीवन की शुरुआत हेमाले से ही हुई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक मनुश्य को जीवी त्रहने के लिए फल आदी की जरूरत पड़ती है। और वहीं यह सब चीजे हमाले पर बहुती भरपूर मातरा में मौजूद थी। और इतना इने बलकि कई रिसर्च कंपनियों द्वारा इस पर शूत लगातार चलती रहती है। जिसमें नए-नए रहस्यों का खुलासा होता रहता है। लेकिन अभी तक विज्ञानी को द्वारा जितनी चान भीन की गई है। उससे पता चला है कि मनुष्य जीवन के सबसे पुराने सुबूत हमाले से ही मिले है। जिससे ये पता लगता है कि हो ना हूँ, दुनिया में जीवन के शुरुवात सबसे पहले हमाले से ही हुई थी। दोस्तो अगर मठो गुफाओं और मंदिरों की बात करी जाए, तो हमाले में इनसे जुड़े हुए बहुत से रहसे मौजूत है, जिसे इंसान के लिए समझना नामुम्किन है। यहाँ पर बहुत हिंदू और जैन धर्म से जुड़े कई मठ, गुफाएं और मंदिर मौजूत है। इन्ही गुफाओं के बारे में कहा जाता है कि इसमें कई ऐसे तपस्वी रहते हैं, जो हजारों सालों से तपस्या कर रहे हैं। और आपने एक बार सुना भी होगा कि ज्यादा तर तपस्वी हेमाले पर जाकर ही तपस्या करते हैं ताकि उन्हें इश्वर की प्राप्ती हो सके। जोशी मत, ग्यान गंज मत, हिमिस मत और कैलाश परवत पर भी कई ऐसी गुफाए हैं जहां तक इंसान और इंसान द्वारा बनाये क्या, कोई भी यंत्र आज तक पहुँच नहीं सका है। और इन जगाओं पर आम आदमियों के ना पहुँच सकने के कारण और रिशी मुनियों के बारे में आज तक भी हमें पता नहीं चल सका है। दोस्तो अगर हमाले में मिलने वाले जानवरों की बात कीजाएं तो सबसे पहला जानवर जो दिमाग में आता है, वो है यती यानि की हिम माना। ये वो जानवर है जिसका शरीर आम इनसानों से काफी बड़ा होता है और ये दिखने में कुछ-कुछ बंदरों जैसा दिखता है, लेकिन इनसानों की तरह चलते हैं, तो ये बहुती रहस्मई जी माने जाते हैं, इसलिए इनके बारे में सिर्फ कहानियों में ही सुना जात हैं, लेकिन वो कहा हैं और कैसे रहते हैं, इसके बारे में कोई भी जान नहीं पाया है, लेकिन जिन लोगों ने भी इसे देखने का दावा किया था, उनके साथ अजीब और गरीब घटनाय होने लगी थी. दोस्तो अगर जब भी चमतकारी जड़ी बूटियों की बात की जाएगी, तो उसमें सबसे पहले हिमाले का नाम आएगा, क्योंकि इसमें कोई भी शक नहीं है, कि हिमाले पर बहुत सारी दुरलब जड़ी बूटियां पाई जाती है, और हनुमान जी लक्षमन को बचाने क के लिए हिमाले के एक शेतर से ही संजीवनी का परवत उखाड कर ले गए थे, हिमाले ही एक मात्र ऐसक शेतर है, जहां दुनिया भर की जड़ी बूटियों का भंडार है, तो यहां पर ऐसी जड़ी बूटियां मौजूद है, जो न सिर्फ बिमार इंसान की बिमारी को सही क किया जा सकता है, और यहां पर मिनने वाली कई जड़ी बूटियों का रहस्य आयरुवेदा और अन्य करंथों में मिलता है, कहा जाता है कि हिमाले दिव्वे जड़ी बूटियों के मामले में सबसे श्रेष्ट है, हिमाले पर बहुत सारी ताकतवर जड़ी बूटियां उसकी बाद ये है कि किसी को भी इसके सही इस्तिमाल के बारे में जानकारी नहीं है और आज तक भी विग्यानिक यहां पर मौजूद जड़ीबूटियों के बारे में अच्छी तरह से जान नहीं पाया है दोस्तो वैसे तो हिमाले में कई ऐसे गाव है जहां पर मौबाइल का नेटवर्क बिल्कुल भी काम नहीं करता है और आपको मौबाइल फोन चलाने के लिए किसी उची चोटी पर चड़ना पड़ता है लेकिन हिमाले में एक ऐसी रहस्य में जगा भी है जहांसे अगर आप एक कदम भी दूर हो जाते हैं तो आपका मौबाइल फोन नेटवर्क काम करना बंद कर देगा लेकिन उसी जगह पर खड़े होने पर मौबाइल फोन का नेटवर्क बहतर ढंग से काम करता है जो की हैरान करने वाली बात है कि आखिर ये कैसे हो सकता है तो इसके बारे में भी आज तक कोई नहीं जानता लेकिन वहाँ पर एक छोटा सा बस खड़े भर रहने का एक ऐसा स्थान है जहां पर लंबी लंबी लाइने लगी रहती है दोस्तो बहुत सारे विग्यानिकों का मानुआ है कि धर्ती पर दूसरे ग्रहों के लोग छुपकर रहते है और उन्हीं जगहों में से हेमाले भी एक है लेकिन आज भी भारतिय सेना और विग्यानिक भी इस बात को नहीं मानते लेकिन उन्होंने एलियन ना होने के वजूत को भी अस्विकार नहीं किया है लेकिन बहुत बार भारतिय सेना और तिब्बत पुलिस द्वारा लद्दा के क्षेतर में यूएफो को देखे जाने की खबर दी गई थी लेकिन बाद में इस बात को सरकार द्वारा दबा दिया गया नमबर आठ खतरनाग जील यहाँ पर मौझूद रूप कुंड जील जिसे कंकालों की जील के नाम से भी जाना जाता है उत्राखंड के चमौली जिले मौझूद रूप कुंड जील हिमाले की सबसे रहसमई जगों में से एक है और आपको पता नहीं होगा कि अतीत में इस जील में लगभग 200 मनिश्यों के कंकाल देखने को मिले थे कई वग्यानिकों के अनुसार ये कंकाल लगभग 1000 साल पहले से भी ज्यादा प्राचीन माने जाते हैं और आज भी जब इस जील का पानी पिखलने लगता है तो चारो तरफ कंकाल ही कंकाल दिखाई देने लगते हैं तो दोस्तो आपको हिमाले के इन रहस्यों के बारे में जानकर कैसा लगा तो कॉमेंट में लिखकर इसके बारे में जरूर बताईएगा तो दोस्तो ये थी आज की वीडियो उम्मीद करते हैं आपको ये पसंद आई होके वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत पुलिएगा तो आज की वीडियो में बस इतना है तो इस वीडियो में आखिर तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद